अस्सलाम वालेकुम my dear students. तो फिर बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पास्ट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में, जो कि होगा हमारा पेज नंबर 80 पे। तो जैसे आप सभी को मालूम होगा, कल हमने प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने बोला था कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ क्या लगता है, आईएनजी लगता है कंटिन्यूअस में, और कंटिन्यूअस की ये एक्सरसाइज हमने करे थे। आज हम करेंगे पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो फिर पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को पढ़ने से पहले हम इसके यानी कि जो ये एग्जांपल दिया हुआ है, हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो फिर एग्जांपल में सबसे पहले दिया हुआ है, Yusuf father was putting on his jacket when the sun rose। ठीक है, यूसुफ के जो पापा थे वो अपना जैकेट पहन रहे थे जब सूरज चढ़ रहा था। ठीक है, तो फिर ये जो रोज़ आया हुआ है ये हमारे पास्ट को दिखाता है। और वाज पुटिंग, अब देखो यहाँ पे पुटिंग के साथ यानी कि जो ये हमने बोला था आईएनजी तो किस में लगता है, कंटिन्यूअस में लगता है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या लगा हुआ है, वाज का इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, यानी कि पुटिंग के साथ जो हमारा वर्ब है उसके साथ किसका इस्तेमाल हुआ है, वाज का इस्तेमाल हुआ है। अब देखो हम इसकी सेंटेंस को समझने की कोशिश करते हैं। We use the past continuous tense to talk about an action. हम पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को तब बात करते हैं जब हम किसी एक्शन के बारे में, अब वो एक्शन कौन सा होगा, that was happening sometimes in past, कोई भी एक्शन जो पास्ट में हो रहा था। ठीक है, यानी कि अगर आ, हम अपने ज़बान में समझाए तो फिर ये उससे होगा कि जैसे ला शिखा स्नारिकपो बेन्योतपिन, ठीक दुआ इस तरह से होगा। That was going on for some times in the past when something else is happened, या फिर ये ऐसे भी होगा that was going on for some times, यानी कि जो कभी किसी टाइम के लिए, ठीक है, यानी कि पास्ट में किसी छोटे से वक्त के लिए भी हो सकता है, कोई चीज़ हो रहा होगा, हम उसके साथ किसका इस्तेमाल करेंगे, पास्ट का इस्तेमाल करेंगे। अब हमें यहाँ पे बोला हुआ है कि पास्ट के साथ हम किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। The past continuous tense use the form, जो ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है उसमें हम किसका इस्तेमाल करेंगे, वाज का इस्तेमाल करेंगे और वेर का इस्तेमाल करेंगे, प्लस वर्ब जो हमारा एक्शन हो रहा हो और उसके साथ हमेशा आईएनजी। ठीक है, वाज और वेर के साथ हमारा क्या लगेगा, वर्ब और उसके साथ आईएनजी। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है वाज, यहाँ पे किसका इस्तेमाल हुआ है, वाज का इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, यानी कि ये सिंगुलर के बारे में बात हो रहा है। और वेर का इस्तेमाल हम किसके साथ करते हैं, प्लूरल के साथ करते हैं। ठीक है, तो फिर यहाँ पे वाज का इस्तेमाल हुआ है, फिर यहाँ पे verb P U T put, ठीक है, ये पुट हमारा क्या होगा, verb plus I N G। ठीक है, यहाँ पे ये इस तरह से इस्तेमाल हुआ है। अब ये दूसरा example, I was doing my homework at this time yesterday. मैं अपना होमवर्क लिख रही थी कल इसी टाइम पे, ठीक है, यानी कि आ, कल इस वक्त मैं अपना काम कर रही थी। ये किसको कंपेयर कर रही है? अपनी कल वाली जो उसने एक्शन करे थे वो कंपेयर कर रही थी, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से आई यानी कि सिंगुलर के बारे में बात हो रहा है और यहाँ पे इसने फिर से किसका इस्तेमाल किया हुआ है? वास का किया हुआ है। फिर से do, D O do, do हमारा क्या है? वर्ब है, ठीक है। और यहाँ पे क्या लगा हुआ है? I N G. और यहाँ पे क्या आ रहा है? यस्टरडे। यस्टरडे से हमें पता चल रहा है कि ये पास्ट में हो चुका है, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है Kiya was reading for a last time long time last night, ठीक है। जो किया थी वो पढ़ रही थी कल क्या लंबे समय तक, ठीक है, यानी कि कल रात को वो देर तक पढ़ रही थी। अब फिर से यहाँ पे लास्ट नाइट आया हुआ है, यानी कि कल रात के बारे में बात हो रहा है जो एक्शन पास्ट में हो चुका है। इसी तरह ये जो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, हम वहाँ पे वाज और वेर, अगर सिंगुलर होगा वाज, प्लूरल होगा वेर, प्लस वर्ब के साथ क्या लगेगा? I N G. चलो अब हम करते हैं इन्हें। Circle the correct verb to form this sentence. हमें क्या करना है, यहाँ पे जो ये करेक्ट वर्ब होगा हमें उनको सर्कल करना है। पहला हमें दिया हुआ है we were sleeping, ठीक है, या फिर slept when our cousins arrived, या फिर अराइविंग फ्रॉम लंदन, ठीक है। अब यहाँ पे किसका बात हुआ है? वी का बात हो रहा है, ठीक है, यानी कि हमारा। अब वी से क्या होता है? हम, ठीक है। अब we were यानी कि हम सब सो रहे थे, ठीक है। वी के साथ वेयर का इस्तेमाल हुआ और plus S L double E P sleep, हमारा वर्ब का first form plus I N G, ठीक है। We were sleeping, हम सो रहे थे, अब स्लेप्ट तो नहीं आएगा, ठीक है। When our cousins arrived, जब हमारे कज़न्स कहाँ से आए? लंदन से आए, ठीक है। अब उसी तरह हम इस सेकंड वाले को करने की कोशिश करते हैं। वी, यहाँ पे फिर से किसका इस्तेमाल हो रहा है? वी का इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। तो फिर क्या आएगा? We were playing, ठीक है, we were playing when father, हम खेल रहे थे जब पापा ऑफिस से वापस आए। We were playing when father return home from work, ठीक है, हम खेल रहे थे जब पापा काम से घर वापस आए। तो फिर थर्ड वाला, it dash when I dash up this morning, ठीक है, यानी कि it was raining, क्या हो रहा था? बारिश हो रहा था, ठीक है। It was raining when I woke Up this morning जब मैं सुबह उठी तो मैंने क्या देखा कि बारिश हो रही थी, ठीक है। अब ये जो एक्शन हो रहा था, ये जब उठी सुबह तो फिर इसने देखा कि बारिश हो रही थी, ठीक है। फादर वाज कुकिंग, यहाँ पे क्या आएगा? वाज कुकिंग आएगा, ठीक है। Father was cooking when his mobile phone rang. पापा क्या कर रहे थे? खाना बना रहे थे जब उनके मोबाइल पे फ़ोन आया, ठीक है। रैंक यानी कि पास्ट फॉर्म में जब हमने यहाँ पे वाज कुकिंग का इस्तेमाल किया तो फिर ये जो हमारा लास्ट वाला सेंटेंस होगा ये किस में जाएगा? पास्ट में जाएगा। जैसे कि आपने हर जगह देखा होगा, जैसे यहाँ पे अराइव्ड ईडी, ठीक है, रिटर्न ईडी, ये हमारे किसको शो करते हैं? पास्ट को। वोक वोक भी हमारा पास्ट में, रैंक ये भी हमारा पास्ट में, ठीक है। और फिर फिफ्थ वाला I made या फिर I was making the rangoli when Jason ran की रनिंग इन द रूम, ठीक है। तो फिर यहाँ पे क्या आएगा? यहाँ पे आएगा I was making, ठीक है, I was making यानी कि मैं रंगोली बना रही थी। When Jason, जब जेसन जो था वो रैन इनटू द रूम, ठीक है, जब जेसन कहाँ पे आया? रूम में आया। मैं क्या कर रही थी? रंगोली बना रही थी, ठीक है। तो फिर ये था हमारा आज का वाला एक्सरसाइज जिसमें हमने पास्ट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में पढ़ा। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये समझ में आए होंगे। आज के लिए खुदा हाफिज़।